हे गाइस, मैं हूं पटेल शिवा। आज मैं आपके लिए एक स्पेशल एप्लीकेशन लेके आया हूं जिससे आप अपने पड़ोसी की बातें आसानी से सुन सकते हैं। देखें, ये एप्लीकेशन है वो। सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है wifi ear. Wifi ear ये सर्च किया मैंने, इसमें फर्स्ट नंबर की एप्लीकेशन दिखेगी आपको, उस पर क्लिक करना है। सिंपली यहाँ से आपको इंस्टॉल करना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, सो मैं डायरेक्ट ओपन कर रहा हूँ। इसको ओपन करना है। ये एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए आपके पास दो स्मार्टफोन की ज़रूरत पड़ेगी। एक स्मार्टफोन में आपको आपके मोबाइल का हॉटस्पॉट चालू करना पड़ेगा, जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। देखिए ये हॉटस्पॉट जो मैंने अभी ऑन किया, ये हॉटस्पॉट आपको एक फ़ोन में ऑन करना पड़ेगा और दूसरे फ़ोन में वाईफाई ऑन करना पड़ेगा, जो अभी मैंने ऑन किया यहाँ पर वाईफाई ऑन करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको जिस फ़ोन में हॉटस्पॉट चालू करोगे उस फ़ोन के अंदर आपको इसमें क्लिक करना है, यूज़ एज माइक्रोफोन पे क्लिक करना है। आपको यूज़ एज माइक्रोफोन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करोगे, बस ये फ़ोन का काम हो गया। अब आपको ये नंबर नोट कर देना है, port number four eight five four three, okay. फिर दूसरे फ़ोन में, जिस फ़ोन में आपने वाईफाई ऑन किया है उसके अंदर आपको यूज़ एज स्पीकर पे क्लिक करना है। यूज़ एज स्पीकर पे क्लिक किया, उसके बाद आपको जाना है, डायरेक्ट कनेक्ट करना है तो आपको जाना है डिस्कवर माइक्रोफोन ऑन नेटवर्क। इस पर क्लिक करोगे तो सामने वाला डिवाइस का नाम यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। सामने वाला डिवाइस का नाम यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपको डिवाइस का नाम शो ना होए तो आपको क्लिक करना है यूज़ एज स्पीकर पे। उसके बाद सिलेक्ट माइक्रोफोन बाय एड्रेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पोर्ट नंबर जो अभी मैंने आपको नोट करवाया था वो यहाँ पे डाल कर डायरेक्ट कनेक्ट पे क्लिक करना है, तो दोनों फ़ोन ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद आपको जो फ़ोन के अंदर सुनने का है वो फ़ोन को आपके पास रखिए और जिस फ़ोन में आपने यूज़ एज माइक्रोफोन पे क्लिक किया है वो फ़ोन को ले जाके पड़ोसी के घर में चार्जिंग के बहाने से आप रख सकते हैं। उसके बाद आपके पड़ोसी क्या बात करते हैं वो आप अपने फ़ोन में आराम से इजीली सुन सकते हो। Thank you so much guys for watching my video. Please like and subscribe my channel. Thank you.